Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे एक ऐसे प्लांट के बारे में बात करेंगे जिसे कोई भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकता है, वो भी बिना किसी मेहनत के। इस प्लांट को वो लोग भी ग्रो कर सकते हैं जिन्होंने आज से पहले कभी प्लांट्स ग्रो नहीं किए हैं, उन्हें गार्डनिंग का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो इस पौधे को आप ज़रूर लगाइए। तो ये है अंब्रेला पाम, जो कि बहुत खूबसूरत लगता है। अभी कुछ पत्तियां आपको इसकी सूखी हुई दिखाई दे रही होंगी, ड्राई लीव्स दिखाई दे रही होंगी, लेकिन ये कोई बीमारी नहीं है, ना ही प्लांट बेकार हुआ है। जब इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट होती है, यानी कि न्यू लीव्स आती हैं, तो इसमें पुरानी पत्तियां जो होती हैं वो धीरे-धीरे सूखने लगती हैं। तो ये सिक्स इंचेस में ग्रो किया हुआ प्लांट है और ये एक गिफ्टेड प्लांट है, जो कि एक गिफ्टेड प्लांट्स पर वीडियो शेयर की हुई है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। तो इसमें न्यू ग्रोथ भी स्टार्ट हो चुकी है। जैसे जिन लोगों ने वो वीडियो देखी है, जब ये प्लांट हमें मिला था तब इसमें ग्रोथ नहीं थी इतनी, और अभी इतने ही दिन में देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। जबकि सर्दियां चल रही हैं, सर्दियों में ये ग्रोथ कम भी कर सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है, हर मौसम में ग्रोथ करता है। ऐसा नहीं होता है कि किसी मौसम में ये पूरा प्लांट सूख जाए, ऐसा कभी नहीं होगा। ये प्लांट हमेशा ग्रीन बना रहता है और बिना किसी खास देखभाल के आप ये पौधा बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो जितनी भी ये सूखी पत्तियां हैं इनको कट कर देना चाहिए प्लांट से, क्योंकि फिर आपका प्लांट देखने में अच्छा नहीं लगेगा, बीमार लगेगा, जबकि ये पौधा कभी भी बीमार नहीं होता है। अगर फंगस अटैक हो जाता है तब थोड़ा सा ये बीमार हो जाता है, लेकिन इतना ज़्यादा इसमें कोई परेशानी नहीं आती है। तो जो इसकी टहनी है, जो कि जो इसकी पत्ती है उसकी जो टहनी है वो आधी ब्राउन है आधी ग्रीन है। तो हमें क्या करना चाहिए, कहाँ से कट करना चाहिए? तो आप चाहें तो केवल इसका ब्राउन पोर्शन कट कर सकते हैं इस तरह से, या फिर आप पूरी जो इसकी स्टिक है, जो लीफ की इसकी स्टिक है, वो आप पूरी भी कट कर सकते हैं, क्योंकि धीरे-धीरे जो बाकी बची हुई ग्रीन पोर्शन है वो भी उसका ब्राउन ही हो जाएगा और वो सूख जाएगा। तो इस तरह से ये ऊपर से सूख जाती है लेकिन नीचे से ग्रीन रहती है। तो आप चाहे इसको हाफ कट कर सकते हैं या आप इसको फुल भी कट कर सकते हैं, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है प्लांट पर। बल्कि जो न्यू ग्रोथ हो रही है वो अच्छे से होगी जब आप इस तरह की सूखी हुई पत्तियां हटा देंगे और जो प्लांट में एक्स्ट्रा जितना भी ये ड्राई पोर्शन है उसको भी आप निकाल दीजिए पॉट में से, तो प्लांट देखने में भी हेल्दी लगेगा और खूबसूरत भी लगेगा। इस प्लांट के लिए पानी का तो बिल्कुल आपको कोई ज़्यादा ध्यान नहीं रखना होता, क्योंकि इस प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा पानी भी हो जाए तो भी ये प्लांट बहुत आसानी से चल जाता है। जैसे कि अक्सर हम वीडियोस में बताते हैं आपको कि ओवर वाटरिंग से बचिए। ओवर मॉइस्चर जब प्लांट में हो जाता है तो प्लांट बीमार हो जाता है, उनकी जो रूट्स होती हैं वो गलने लगती हैं।
लेकिन ये एक ऐसा प्लांट है जिसमें अगर पानी ज़्यादा भी हो जाएगा तो भी कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। बल्कि आप जैसे कि आपके दूसरे जो वाटर प्लांट हैं उनमें भी आप इसको रख सकते हैं, उसमें भी ये बहुत आसानी से ग्रोथ कर लेता है। बस रूट्स के लिए थोड़ी सी मिट्टी होनी चाहिए रूट्स के साथ। तो देखिए इस तरह से जितना भी वेस्ट था इसमें से हमने सब निकाल दिया है। तो इसको हम जल्दी ही बड़े पॉट में शिफ्ट करेंगे, लेकिन अभी हम नहीं करना चाह रहे हैं। एक तो बड़ा पॉट अभी फ़िलहाल नहीं भी है और फिर सर्दियाँ भी हैं तो हम डिस्टर्ब नहीं करना चाह रहे हैं। तो जो कुछ पत्तियों में इसमें ब्राउननेस थी वो भी हमने कट कर दिया है, जो ब्राउन पार्ट था तो वो भी आप कट कर सकते हैं। जैसे कि जो इसकी टिप ब्राउन हो जाती है उनको बहुत आसानी से आप कट कर सकते हैं। तो देखिए इसमें एक लीफ में फ्लावर भी आने लगा है। तो इसी फूल से ही सीड्स बनते हैं और सीड से आप काफ़ी सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। बेबी प्लांट से भी प्लांट्स तैयार किए जाते हैं और सीड्स से भी इसके पौधे तैयार किए जाते हैं। ईजी टू ग्रो प्लांट है, ईजी टू Care प्लांट है और ईजी टू प्रोपगेट है, क्योंकि सीड से भी ग्रो हो जाता है, बेबी प्लांट से भी ग्रो हो जाता है। और ये प्लांट आप जो देख रहे हैं ये छः महीने का प्लांट है, यानी सिक्स मंथ्स हुए हैं इसको, और ये प्लांट भी सीड से ही ग्रो किया गया था। तो जो इसमें फ्लावरिंग होती है उसमें जब सीड्स बन जाते हैं तो उस जो लीफ है उसको कट करके हम किसी भी पानी में रख देते हैं और उसी पानी में ही वो पौधे अपने आप सीड से ग्रो होने लगते हैं। तो सीड्स हैं वो जर्मिनेट हो जाते हैं और नए पौधे बनकर तैयार हो जाते हैं। ये प्लांट भी कुछ ऐसे ही तैयार किया गया है। तो इसमें दो पौधे और हैं जो कि हमने पहले शेयर किए हुए थे। एक कोलियस लगा हुआ है जो कि हमारे पास ये शेड नहीं था, और सेकंड ये जो हमने कैलेंचो बोला था ये कैलेंचो नहीं है, ये अजूबे का पौधा है जिसको पत्थर चटा भी कहा जाता है। तो इस तरह से हमारे तीन प्लांट एक सिक्स इंचेस के पॉट में ग्रो हो रहे हैं। तो अभी हम इसको रिपॉट फ़िलहाल नहीं करेंगे, फरवरी में इसको रिपॉट करेंगे और आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। और तब तक अगर इसमें सीड्स बन जाते हैं तो सीड से ग्रो करना भी हम आपको जल्दी ही बताएंगे, बहुत आसान होता है। तो ये प्लांट के लिए आप ज़्यादा पानी दे भी देंगे तो भी फ़र्क नहीं पड़ता है। कम पानी अगर आप देंगे तो इसकी जो पत्तियां हैं वो सूखने लगेंगी, इसीलिए पानी आप हल्का सा इसमें नमी ज़रूर बनाकर रखें। बिल्कुल ड्राइनेस अच्छी नहीं होती है इस प्लांट के लिए। बाकी आप इसको कैसे भी ग्रो कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। कभी अगर आप देना चाहते हैं तो जो भी फर्टिलाइज़र आप दें ऑर्गेनिक, इसके लिए बहुत होता है। और सनलाइट में आप ना भी रखें तो भी ये प्लांट इजीली ग्रोथ करता है। इस तरह से आप इसको इंडोर भी ग्रो कर सकते हैं, आउटडोर भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इंडोर भी ऐसी जगह पर रखें जहां पर थोड़ा ब्राइट लाइट आए, क्योंकि किसी भी प्लांट के लिए ब्राइट लाइट बहुत ज़रूरी होती है ग्रोथ करने के लिए, तो आपका प्लांट हेल्दी भी रहेगा। तो इसको आप ज़रूर ग्रो कीजिए। अगर आप इसको फर्स्ट टाइम भी लगा रहे हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं मरता है। जैसे कि कभी-कभी क्या होता है, हम प्लांट्स ग्रो करते हैं, लगाते हैं, उसको ट्रांसप्लांट करते हैं, रिपॉट करते हैं तो वो पौधे मर जाते हैं, लेकिन ये ऐसा पौधा है इस पर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आप इस बात का ध्यान रखिए। और कोई क्वेरी है या क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में पूछिए, हम जल्दी से जल्दी उसका आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे।
और इसकी पत्तियाँ देखने में भी खूबसूरत होती हैं और इसको ग्रो करना भी काफ़ी आसान है। तो बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हमें ऐसा पौधा बताइए जिसमें बिल्कुल देखभाल ना करनी पड़े। तो ये पौधा बिल्कुल सही है उन लोगों के लिए जो कि ऑफिस में रखना चाहते हैं या इसको रूम में भी आप रखना चाहते हैं, तो ये बहुत अच्छा प्लांट है, तो आप ज़रूर ग्रो कीजिए। Thank you.